मीशो के पूरे बीज जुत्या तक ये मीशो के क्या मंगवाया था और क्या बेज है हदो बेज Hi everyone, welcome back to my channel कैसे हो आख सब So, आज की जो वीडियो है न वो बहुत ही जादा different होने वाली है क्योंकि ये होने वाला है मीशो का huge shoes hold And मेरे पास मीशो के भी सस्ते जुत्य हैं और ये वाला जो hold है न वो बहुत ही मस्त होने वाला And इतने सारे जुत्य एक बार में तो किसी ने नहीं दिखाए होंगे तो ऐसा काम मैं ही कर सकती है तो हम बगबग नहीं करेंगे Okay, so जो first shoes है न वो थे ये वाले जो बड़े सुन्दर लग रहे Receive वो है न वो कुछ ऐसे से है और ये देखने में बहुती जादा सुन्दर लग रहे है बिल्कुल same to same है कोई कमी शमी नहीं है और इसका जो all over look है न वो कुछ ऐसा से है नीचे का जो तला है न वो थोड़ा सा hard है पर ये जो उपर का कपड़ा दे रहे है न ये बहुत soft है फटे का फटे का नहीं अच्छी quality है मीशो पर स्रिफ 330 रुपे है और मुझे 330 रुपे में तो ये बहुत वर्थिड लग ए है नेक्स्ट है न होते हमारे ये सफेद रंगे शूज प्रोपर तो नहीं पर सुंदर बहुत लग रहे थे पर यहां पर जो कलर आया है न वो सुंदर लगड़ा था पर जो मुझे आया है न वो ऐसे ग्रे कलर में है अब मीशो पे थोड़ा बहुत फ्रोड तो चलता ही रहता है देखने में ये बहुत ही जादा खुबसूरत है कपड़े की क्वालिटी बहुत अच्छी है और नीचे साइड का जो तला भी है न वो बहुत जादा सही है पहनने पर एकदम कमफटेबल का भी प्राइस मीशो पर स्री 388 है मतलब इतने सस्ते में शूज मिल रहे हैं नेक्स्ट है न वो थे हमारे ये वाले स्टैंडल या शूज कुछ भी कहलो पर ये बहुत सुन्दर लग रहे है इसका जो लुक है न वो कुछ ऐसा से और ये देखने में बहुत ही जादा खुबसूरत है ये हर किसी क पैर पे बहुत प्यारा लगेगा और जो लुक है न वो कुछ ऐसा से इसका जो नीचे का तला भी है न वो काफी अच्छी क्वालिटी का और जो कपड़ा है न उसकी तो क्या तारीफ करूँ अंदर से भी बहुत सोफ्ट है लाइक एकदम स्पंज ना लगा हुआ इसके अं इसका जो लुक है न वो ऐसा से प्योर वाइट कलर में इसमें कुछ भी नहीं है और इधर साइड इसमें आपको इतनी मतलब हाइट वाइट मिल रही है नीचे का तला एकदम सपाथ है अच्छी क्वालिटी का है पर इसमें आपको न यह थोड़ा-थोड़ा सा ना गोल्ड नेक्स्ट है ना वो है हमारे यह काले काले शूज मैं सच बतारी हूं मिरको बिलकुल उमीद नी थी कि यह मुझे दिलीवर होने वाले कहा है नी सकता कि यह मीशो के जुत्ते हैं और यह इतने सुन्दन लग रहे है इसका जो ओल ओवर लुक है ना वो कुछ ऐसा से मतलब प खोड़ा सा बड़ा था इस वज़े से इतना अच्छा नहीं लग रहा है लेकिन इसका प्राइस मीशो पे सिर्फ 480 और इस प्राइस में तो इन जुत्तों से मार खाने में भी शरम नहीं आए ना उसको देखके तो आपका दिल खुश होने वाला है क्योंकि मैंने ओडर किय इससे पहले आउट ओफ स्टोप हो जाएगा जो नेक्स्ट है ना वो है हमारे ये वाले इसका जो लुक है ना वो कुछ ऐसा से रंग भी रंगा सा एंग जो ओल ओबर लुक है ना बिल्कुल भी ओवर नहीं है डीसेंड सा है एक दम ब्रैंडेड वाला लग रहा है पर यह गॉल्डेन है ना मुझे उतना अच्छा ने लगा बाकी इसका ओल ओबर लुक उपर साइड से और निचे साइड से एक दम कॉलिटी बहुत अच्छी है प्राइस मीशो पे सिर्फ सारे 400 रुपे है और इस प्राइस में गिस्ता और अच्छा माल ले सके जो नेक्स्ट है न वो एकडम सोफ्ट वाला कपड़ा दे रखा है सिलाई अच्छी कर रखी है कहीं से भी फटेगा नहीं तो मेरी भेन पहन लेगे श्रीफ आपको 448 रुपे में मिल रहे है यार इस प्राइस में शूज मिल रहे है ना वही बड़ी बाद कॉलिटी भी है नेक्स्ट है ना उस इंटर में वेर करते हैं वह वाले हैं पर इसका उपर का कपड़ा है ना वह एकडम ऐसे रबबड की तरह है और जो नीचे का भी तला है ना लाइक आप इसे जैसे मर्जी फोल्ड करो यह बिल्कुल भी खराब नहीं होगा क्वालिटी अच्छी दे रखी है अमी को यह सुन्दर है और नीचे साइट से ना आपको इसमें थोड़ी सी हील भी मिल रही है जिसकी क्वालिटी अच्छी है इसका लुक भी सुन्दर आने वाला है जो इसकी सिलाई कर रखी है ना अगर आपको अच्छे से फोकस हो रहा हो तो यह मुझे उतनी जाधा सही नहीं लगी है इसमें भी आपको ऐसी हील लाइट मिल रही है साइज अच्छा है क्वालिटी अच्छी है शाइन बहुत अच्छी है मैं कौन सा रखूं यह वाला यह वाला पर मैं यही रखने वाली हूं कि सारी दुकान तो मैंने ही खरीद लिया क्योंकि यह शूज भी मुझे इतने अच्छा बाए कर लेते जाधा सुन्दर लग रहे हैं देखने में यह जितने खुब सूरत है ना पैने पर और भी प्यारे लग रहे थे पूरा जो लुक है न वह इतना जाधा प्यार है पिछे साइट से यह थोड़ा निकला हुआ होता है ना उस टाइप से और थोड़ी स तो आप इसे ट्राइ कर सकते हैं काला काला समान ना मैंने खरीद लिया क्योंकि अगेन मैंने यह काले काले बूट खरीदे देते हैं वह कुछ ऐसा से देखने में इसमें ऐसा कुछ भी खास नहीं है बिल्कुल प्लेन बहुत ही जाधा सुन्दर है और जो प्रोपर लुक है ना वो कुछ ऐसा साइस में आपको अच्छी कासी ही लाइट भी मिल रही है और यह जो कपडा दे रहा है यह प्योर लैदर वाली फिलिंग दे रहा है अंदर से भी यह काफी कमफटेबल है कहीं से चुब नीरा क्वालिटी अच्छी है लुक सुन्दर आने बूट पसंद ह लेकिन सस्ते वाले तो मेरे कोडिंग लिए आप इसे मीशो से ट्राइ कर से एक तो बजट नी ही लेगा और आपको थोड़ा सा फैशन मारने का मोका भी मिल जाएगा किस नजर से बाई कि है मेरे को भी नहीं पता क्योंकि देखने में तो यह सुन्दर लग रहे है और जो प इसलिए लिया था क्योंकि यह बड़े सस्ते में मिल रहे थे तो इसलिए मैंने ओडर कर दिया कुछ ऐसे से मुझे यह बहुत ही जादा अजीब से लग रहे है इसका जो प्रोपर लुक है ना वो कुछ ऐसा से उपर साइब आपको ऐसे यह प्रिंट सा मिल रहा है एक्दम क जो है ना वो थे यह वाले शूस जो बहुत ही सुन्दर थे पर मीशो पर फ्रोड ना ओ ऐसा तो हो इनी सकते स्क्रीन पर वो बहुत ही जादा खुबसूरत है और इसका जो प्रोपर लुक है ना वो कुछ ऐसे पर इसके जो क्वालिटी है वो अच्छी खासी है इदर साइज आया है ना उसमें मेरे नापके दो पैर फिटोस आएंगे क्या साइज में मेरे मुझ से जादा बढ़े है यह जुत्ते क्या अजीब सा साइज है पर इसका जो लुक है ना वो कुछ ऐसा सा है और मैं सच बता रही हूं मानना पड़ेगा क्वालिटी इसकी जो दी है क्योंकि क्वालिटी में कोई कमी शमी नहीं है तो या गाइस बढ़े वाला जुत्ता होल बहुत पसंद आया होगा मैंने सभी के लिंक्स निचे डिस्क्रिप्शन बोक्स में और कोमें भी पिन कर जिए ताकि आप इसली बाए कर सको अर आपको इसका पार्ट सेगिन देखन वो बता देना और मैं मिलती है अपनी नेक्स वीडियो में बट लाइक करके साना बाए